नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ varnmala। और varnmala में इसका व्यंजन जो है, क्योंकि मैंने स्वर जो है वो मैंने पहले ही करवा चुका हूँ। आप जाके जो प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो, ठीक है। प्लेलिस्ट में आप देख लीजिए, तो उसमें मैंने स्वर का इसका पार्ट टू है, varnmala का पार्ट टू, और varnmala आज मैं पूरी की पूरी ख़त्म कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें देखते हैं व्यंजन। स्वर मैंने आपको बता चुका हूँ, अब मैं इसका नेक्स्ट पार्ट ले रहा हूँ व्यंजन का, ठीक है। अब व्यंजन देख लेते हैं। देखिए कुल व्यंजन जो होते हैं वो होते हैं पैंतीस, ठीक। मैंने आपको बार बार एक ही चीज़ बताई है कि मैं आपको सिर्फ वो बता रहा हूँ जिससे आप एग्जाम पास कर सकते हैं। एग्जाम पास करना है आपको जो है हिंदी का लेक्चरर नहीं बनना है। तो कुल व्यंजन होते हैं पैंतीस। क्वेश्चन ये आ जाता है कि हिंदी varnmala में कुल व्यंजनों की संख्या है पैंतीस, ठीक है। अब व्यंजन का ही पहले ये देख लेते हैं कि व्यंजन कौन कौन से होते हैं, ठीक। तो व्यंजन होते हैं आपका पहला आता है आपका का वर्ग, ठीक है। का वर्ग आता है तो का वर्ग में आपका आता है का, खा, गा, घा, ण, ठीक। ये आपका का वर्ग होता है। याद कैसे करना है, तो भाई याद करने के लिए तो आपको जो है आ, रटना ही पड़ेगा एक तरीके से। बार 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 रिवाइज करते रहिए, मैं रटना भी नहीं कहूँगा, रिवाइज करते रहिए तो आप आ, अपने आप आपका आ जाएगा। फिर दूसरा आता है चा वर्ग। चा वर्ग में होता है चा, छा, जा, झा, वा, ठीक है। फिर टा वर्ग, फिर ता वर्ग, फिर आता है आपका पा वर्ग, फिर ये आते हैं आपके अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ठीक है। इसके नीचे ये वाले या, रा, ला, वा, ये आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं। फिर होते हैं ये ऊष्म, ऊष्म व्यंजन। निम्न में से कौन सा ऊष्म व्यंजन है, तो आपको याद करना पड़ेगा। ऊष्म का मतलब होता है जब उस उनको बोलते समय, उच्चारण करते समय ऊष्मा निकलती है, श, श, स, ह, थोड़ी सी हमें ऊष्मा निकलती है, ठीक है। तो ये होते हैं ऊष्म व्यंजन, ठीक है। तो अब उसके बाद होते हैं छात्रा ज्ञा, मतलब ये होते हैं संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन होते हैं ये, ठीक। अब इनको याद कैसे करना है, देखिए कभी-कभी क्या होता है कि आपको, आपको लाइन तो याद होती है ये वाली, ऐसे करके ये लाइन तो यादें होती है, लेकिन आपको ना कभी का के बाद चा आएगा ये याद करना भूल जाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए एक, एक ट्रिक ये होती है कि आप ये याद कर लीजिए बस, क च ट त प, कचट तप, ठीक है। तो आपको याद रहेगा का मतलब अच्छा का खा गा घा ण, फिर क च च च मतलब अच्छा च वर्ग आएगा, फिर ट वर्ग आएगा, फिर त वर्ग आएगा, फिर प वर्ग आएगा, ठीक है। इतना आपको याद कर लीजिए। आपको सबसे पहले यही याद करना है, ठीक। इसको अच्छे से बार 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 याद करते रहिए, या फिर आप अपने जो है इसको पूरा उतार के और एक छोटे से पेपर पे जो स्टिकी नोट्स आते हैं उनको जो है उन पे लिख के और अपने दीवार के सामने जहां आप study आपकी टेबल है वहां पे आप चिपका लीजिए, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए फिर देखते हैं हम इसमें कि आपका हम्म इसमें देखते हैं द्विगुण। द्विगुण व्यंजन कौन से होते हैं? द्विगुण मतलब जो अपने अंदर दो गुण रखते हैं, तो द्विगुण मतलब होता है डा और ढ, ठीक है। डा से ये होता क्या होता है डमरू, और ये होता है ढक्कन, ठीक है, डमरू और ये होता है आपका ढक्कन, ढक्कन वाला। इसको आपको याद करना है क्योंकि क्वेश्चन आप जब उठा के देखेंगे ना तो उसमें सीधा सीधा ऐसे ही आता है, निम्न में से कौन सा द्विगुण व्यंजन नहीं है या निम्न में से कौन सा द्विगुण व्यंजन है, ठीक है। तो आपको या रा का सा ऐसे करके देंगे और एक दे देंगे डा या ढा में से देंगे। मैक्सिमम इसमें यही क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा द्विगुण व्यंजन है, ठीक है। फिर आते हैं आपका अंतःस्थ व्यंजन। अंतःस्थ व्यंजन कौन से होते हैं? या रा लावा, ये अंतःस्थ व्यंजन होते हैं। ऊष्म या संघर्षी व्यंजन, संघर्षी का मतलब होता है इनको बोलते समय थोड़ा सा हमें जोर लगाना पड़ता है, ठीक है। ऊष्म या संघर्षी व्यंजन तो ये होते हैं शा शा श ह, ये आपके होते हैं संघर्षी व्यंजन। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त व्यंजन का मतलब होता है जो दो व्यंजनों के योग से बने होते हैं, जैसे छा, छा का मतलब क्षत्रिय वाला छा जो होता है, ये छा वाला क्षत्रिय वाला, तो ये बनता है का और शा से। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, आप विश्वास कर करिए, जिन्होंने हिंदी कभी पढ़ी नहीं है और जो हिंदी में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं, आप यही करके चले जाइए बस, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। बाकी मैं आगे प्रैक्टिस पेपर जो दूंगा आपको हिंदी का, आपको वो करने हैं, ठीक। क्वेश्चन कैसे आता है इसमें कि निम्न में से छा जो है वो किससे बना है, तो वो दे देगा छा मतलब जा प्लस वहाँ ऐसे करके दे देगा, कुछ भी दे देगा वो, ठीक है। तो आपको ऐसे का और शा इनको बोल के देखेंगे तो श मतलब का और श, त्रा का मतलब ता और रा, ज्ञा किससे बना है जा और वहाँ से, और श्रा किससे बना है शा और रा से, ठीक है। फिर ये जो आपका अर्धचंद्र बिंदी या बिना बिंदी वाला जो आपका जो ये आ होता है, अर्धचंद्र बिंदु वाले वाक्य वाले जो शब्द होते हैं वो अंग्रेजी शब्द होते हैं। आंख बंद करके आप लगा सकते हो, ठीक है, आंख बंद करके आप लगा सकते हो। अगर किसी कोई भी शब्द शुरुआत अगर इससे हो रही है तो ये समझ लीजिए कि वो अंग्रेजी का शब्द है, ठीक है। अयोगवाह, ठीक है, अयोगवाह शब्द कौन से होते हैं, तो अयोगवाह कौन से होते हैं, तो अयोगवाह में आपका होते हैं अनुस्वार और विसर्ग, ठीक है। जैसे क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन आता है कि निम्न में से अयोगवाह शब्द कौन सा है, अयोगवाह, ठीक है, अयोगवाह कौन से हैं, तो ऐसे करके जिन पे चंद्र, जिन पे एक, एक ये बिंदी लगी रहती है और इस तरीके से जो शब्द होते हैं ये आपके अयोगवाह होते हैं। और यहीं पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कोई भी शब्द वह जितने जो हिंदी का शब्दकोश है, कभी-कभी जैसे इंग्लिश में सवाल आते हैं ना कि एक्सीलेंस और एक्सेप्टेंस करके, उसमें फिर ये लगाना, फिर ये लगाना पड़ता है कि कौन सा जो होता है आपका डिक्शनरी में पहले आएगा, वन टू थ्री फोर ऐसे करके लगाना होता है। ऐसे ही हिंदी में भी सवाल आते हैं। तो आप एक चीज़ समझ लीजिए कि अगर चार आपके शब्द आए हैं, चारों को आपको हिंदी वर्णमाला में लगाना है, तो अगर किसी शब्द, ठीक है, अगर किसी श-, जैसे अगर मान लो ऐसे आ गया अंक, अंक, आग, आग, और ऐसे करके चार शब्द आए। तो आप ये समझ लीजिए कि जो ये वाले शब्द होंगे, ये ये पहले नंबर पे आएंगे। शुरुआत शब्दकोश की, शब्दकोश की शुरुआत जो होती है वो इन्हीं से होती है। उसके बाद विसर्ग वाला आएगा, जैसे अंक अंत स्थ, अंत स्थ करके आया है तो अंक पहले नंबर पे आएगा, दूसरे नंबर पे आएगा अंत स्थ, फिर तीसरे नंबर पर जाएगा आग। ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो अयोगवाह शब्द जो होते हैं वो आपके अनुस्वार और विसर्ग होते हैं, ठीक। उत्क्षिप्त, उत्क्षिप्त आपके कौन से होते हैं, ठीक है, जिनके उच्चारण में जीभ पहले ऊपर उठकर मूर्धा पर स्पर्श करे और फिर झटके से नीचे गिरे, जैसे ड ढ़ ऐसे करके। अर्धस्वर कौन से होते हैं? अर्धस्वर मतलब या वा, मतलब ये इसमें ये इनको ये ये आपके जो है इनमें थोड़ा सा आपका जो उच्चारण में जो है स्वर की थोड़ी सी ध्वनि आती है। लुंठित, लुंठित का मतलब रा, रा का लुंठित का मतलब होता है लुढ़कते हुए, ठीक है। जब आप रा बोलते हैं तो ऐसा लगता है कुछ चीज लुढ़क रही है, ठीक है, लुंठित हो गए। फिर पार्श्विक, पार्श्विक व्यंजन कौन सा है? ला, ला जो है आपका पार्श्विक व्यंजन है, जिनके उच्चारण में हवा जीभ के आपके पार्श्व में स्पर्श करे, ठीक है। ल, जैसे आप जब ल बोलेंगे तो आपकी जीभ जो है वो हल्का सा ऊपर को होगी और साइड से हवा निकलेगी, ठीक। आपको ये सब चीज़ें तो हवा हवा का ध्यान नहीं रखना है, मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ जिससे कि आपको बोलने से थोड़ा सा याद रहे। वैसे अगर आप इसको ऐसे ही याद कर सकते हैं तो इसको याद कर सकते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं आपके अघोष, ठीक है। अघोष व्यंजन कौन से होते हैं? तो अघोष व्यंजन होते हैं प्रत्येक वर्ग का पहला, दूसरा व्यंजन, जैसे का वर्ग में का और खा, ठीक है, ये आपके अघोष होते हैं। अघोष कौन से होते हैं? जिन ध्वनियों के उच्चारण में स्वरतंत्रियों में कंपन ना हो, ठीक है। मतलब इसका मतलब ये होता है कि जब आप इसको उच्चारण करें तो मुंह में किसी भी तरीके का कंपन ना हो। जैसे का, का में कोई कंपन हुआ नहीं हुआ, खा, खा में कोई कंपन नहीं हुआ, नहीं हुआ, सीधी हवा जो है वो बाहर आ रही है। सघोष कौन से होते हैं? प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा व्यंजन, जैसे का वर्ग में ग, घ, ण। अब इन तीनों को जब आप बोलेंगे तो हल्का सा आपको सघोष, मतलब हल्का सा आपको प्रेशर पड़ेगा, हल्का सा ध्वनि जो है अंदर ही अंदर घूमेगी, घ, ग, घ, ण, इस तरीके से, ठीक है। और एक तरफ आ रहा है का, का सीधा के सीधा जो है वो हवा बाहर चली जा रही है और ग में थोड़ी सी अंदर को रुक रही है, ठीक है। उसके बाद आते हैं अल्प प्राण व्यंजन। इनको याद रखना आपके सगो, क्योंकि क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी, निम्न में से अघोष कौन से व्यंजन है, ये निम्न में से सघोष कौन से व्यंजन है, तो आपको ये चीज ध्यान रखना होगा। सीधे सीधे इसके, इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा उसमें इसके क्वेश्चन जो होंगे किस तरीके से आते हैं वो मैं बताऊंगा, ठीक है। अल्प प्राण व्यंजन कौन से होते हैं? जिन व्यंजनों में उच्चारण में मुख से कम हवा निकलती है। अल्प प्राण, अल्प मतलब कम, ठीक है, अल्प जो हवा निकले वो जी, इसमें प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा व्यंजन होता है। जैसे आप बोल के देखिए, क, ख, ग, ढ़, ठीक है, घ, ड़, ऐसे करके हल्की हल्की हवा निकल रही है, झटके से हवा निकल रही है। महाप्राण कौन से होते हैं? जिन व्यंजनों में उच्चारण में मुख से हवा अधिक हवा निकलती है, ठीक है, जैसे प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन जो होता है, इनको याद करने के लिए अगर आप स्मार्ट थोड़ा सा मूव रखेंगे तो इनको बोल के देखिए, ठीक है। हम लोग नॉर्मल ऐसे ही बोल जाते हैं का खा गा, नहीं ऐसा नहीं होता है, वो इनके उच्चारण उच्चारण इनका बहुत अलग होता है। जैसे क ख, ख में थोड़ा सा टाइम लग रहा है हमें, हवा ज़्यादा निकल रही है, फिर आता था ग घ ड़, हो गया ये, ठीक है। फिर आते हैं आपके स्पर्श व्यंजन। जिन व्यंजनों का उच्चारण करते समय हवा फेफड़ों से निकलकर मुंह के किसी स्थान से टकरा कर निकलती है, इसको बहुत ध्यान से समझ लीजिए, एक एक क्वेश्चन इससे बनता है, आप इतना समझ लीजिए, ठीक है। जैसे आपके जैसे हैं जितने भी आपके जो पूरा व्यंजन में है क च ट त प, ये जितने भी वर्ग हैं ये सबके सब स्पर्श व्यंजन है। जब आप इनको बोलेंगे तो कहीं ना कहीं से आपकी आवाज़ निकलेगी। आपको क्या करना है, सिर्फ आपको एक एक याद करना है, उसको याद करने का तरीका मैं बता दूंगा। जैसे का वर्ग के जितने भी जितने भी व्यंजन होते हैं वो कंठ से निकलते हैं। जैसे आप बोल के देखिए क, तो आपके कंठ जो होते हैं, गला जो होता है अंदर, ठीक है, इसमें जो है यहां से आवाज निकलती हुई निकलेगी, ठीक है। फिर चा वर्ग में तालव्य, चा छा, ऐसे करके निकलेगी, ठीक है। फिर टा वर्ग में मूर्धा, मूर्धा का मतलब होता है जब जीभ मुड़ जाती है, टा ठा ढ ऐसे करके। ता वर्ग जो होता है वो दंत, दंत मतलब दांतों से टच होती है जीभ, ता था धा, आगे के ऊपर के दांतों में हो रही है। और पा वर्ग, पा वर्ग होता है ओष्ठ, सीधा ऐसा लगता है पा, होंठ दोनों आपस में मिलते हैं। इनको आप याद कर लीजिए, जैसे का से का वर्ग तो कंठ से हो गया, ठीक है। और आपका जो है एक तरीके से चा वर्ग जो हो गया वो तालव्य हो गया, टा वर्ग जो हो गया आपको का से याद रहेगा, का से कंठ से शुरू हो रहा है। और बाकी आप बोल के देख लीजिए, मैंने आपको बता दिया टा वर्ग, चा वर्ग में जो है तालव्य, तालव्य मतलब तालु जो होता है उससे लगती है जीभ, ठीक है, चा छा जा ऐसे करके। टा वर्ग में मूर्धा मतलब जीभ जो है वो उल्टी हो जाती है, घूम जाती है, ठीक, जैसे टा ठा ढा ऐसे। और दंत में जो होते हैं जीभ जो होती है वो दांतों से, ऊपर के दांतों से टच होती है, ता था दा ऐसे करके। और पा वर्ग में जो होता है ओष्ठ, पा फा ऐसे करके हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं दंतमूल, ठीक है। दंतमूल व्यंजन, दंतमूल व्यंजन कौन से होते हैं आपके? रा और ला, ठीक। ओष्ठ स्वर, ऊ और ऊ, छोटा ऊ और बड़ा ऊ, ओष्ठ स्वर होते हैं ये। आप इनको बोल के देखिए, ऊ, आपको होंठ जो है उसमें थोड़ा सा गैप रह रहा है लेकिन होंठ आपस में मिल जा रहे हैं हल्के, ठीक है। कंठ और तालव्य, ए ए, छोटा ए और बड़ा ए, ए ए, कंठ और तालव्य, इसमें दोनों का यूज हो रहा है। कंठ स्वर अ आ, ये हो गया, ठीक है। फिर मूर्धा, मूर्धा में मैंने आपको बताया था कि जीभ जो है उल्टी हो जाती है, तो री और शा ये आपके जो होते हैं मूर्धा होते हैं। दंत प्लस ओष्ठ ये आपका वा होता है।
इसमें जितने भी मैं आपको ये बता रहा हूँ ना, सब अच्छे से कर लेना, बार बार करना, हिंदी टफ नहीं है, अपने दिमाग से निकाल देना, ठीक है। तालव्य, तालव्य कौन कौन से होते हैं? ई, छोटी बड़ी ई, ई, य, श। छोटी बड़ी कहना आप, वो तो मैं ऐसे आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ, लेकिन आप इनको प्रो, प्रॉपर उच्चारण करिए इनका, तभी आपको समझ में आएगा। जैसे अब क्या है, अनुस्वार और विसर्ग से शुरू होने वाले शब्द, शब्दकोश में पहले रखे जाते हैं, मैं ये आपको बता चुका हूँ पहले, ठीक है। जब भी जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया था कि अगर जैसे मान लीजिए अंक अगर आ रहा है तो अंक जो है सबसे पहले नंबर पर रखा जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर अंतः आ रहा है, अंतः ये आपका दूसरे नंबर पर रखा जाएगा, और फिर तीसरे नंबर पर जो भी वर्णमाला में अगर शब्द आएगा, जैसे आग आ गया, तो ये तीसरे नंबर पर रखा जाएगा। ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो दोस्तों आपका जो है ये मैंने पूरा का पूरा आपका करा दिया है। वर्णमाला आपकी आज कंप्लीट हो गई है। वर्णमाला इसको आप मल्टीपल टाइम दोनों वीडियो को आप लगातार देखिए, और मैंने जो है टेलीग्राम चैनल पे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, उस पर आप जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे मैंने जो है इसका मैं पीडीएफ डाल दूंगा, आप जाके इसको देख लीजिए। और आप जो है मल्टीपल टाइम रिवाइज करिए। किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो, मैंने मेल डाल दी है, ठीक है। मेल मैं एक बार और बता देता हूँ आपकी अपनी मेल, मेरी मेल है pro exam book at the rate Gmail dot com, ठीक है। P R O E X A M B double O K ये है, इसमें सब स्मॉल में है, ठीक है। इस पे जाके आप किसी भी तरह की कोई भी टेंशन है, एग्ज़ाम पास नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आगे क्या करना है, स्ट्रेटजी क्या करनी है, कुछ भी आपको पूछना वो इस पे मेरे को मेल करिए, मैं जल्दी से जल्दी जवाब देने की कोशिश करूँगा, ठीक है। आगे जो भी टॉपिक आएगा उसके बारे में आपको, आपको बता दूंगा। और नेक्स्ट मैं हिंदी, मैंने आपको बताया कि मैं 20 दिनों के अंदर आपकी हिंदी खत्म कर दूंगा, जिससे कि आप अच्छे से रिवाइज कर सकें। और 20 दिन के बाद मैं लगातार जो है आपके जो भी मैंने पढ़ाया है, जो भी क्वेश्चन आते हैं वो सब के सब मैं लगातार उसमें डालूंगा, और प्रैक्टिस सेट भी आपको, आपको जो है दूंगा। जीएस के लिए मैं लगातार डाल रहा हूँ, जीएस आप देखते जाइए, देखते रहिए उसमें, और प्लेलिस्ट में जाके आप देखते रहिए। थैंक यू दोस्तों।